Elvish Yadav arrest हो गए, Elvish Yadav नशीले पदार्थ के साथ साथ ऐसे ऐसे पकड़े गए, ये सारी चीज़ें। रिक्वेस्ट करूँगा यूपी पुलिस को, पूरे प्रशासन को, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी को।
Elvish Yadav नहीं कहूँगा क्योंकि यादव
Elvish Yadav अब मुश्किल में फंस गए हैं। Elvish Yadav Bigg Boss OTT two winner रहे हैं। Elvish Yadav पर नोएडा में मुकदमा दर्ज किया गया। उन पर आरोप है कि वो पार्टियों में सांपों का जहर प्रोवाइड कराते हैं। नोएडा में छापा डाला गया तो पार्टी में सांपों का जहर बरामद हुआ, जिसमें Elvish Yadav समेत पाँच लोग अरेस्ट हुए हैं। Elvish Yadav हाई प्रोफ़ाइल पार्टियों में सांपों का जहर उपलब्ध कराते थे। फ़िलहाल Elvish Yadav ने भी अपना पक्ष रखा और उन्होंने कहा कि उन पर लगे आरोप गलत हैं।
हाँ जी गाइज़, मैं हूँ आपका अपना Elvish Yadav और मैं सुबह उठा, मैंने देखा कि कैसे कैसे न्यूज़ फैल रही है मेरे खिलाफ। ऑल ओवर मीडिया में ये चीज़ हो रखी है, Elvish Yadav arrest हो गए, Elvish Yadav नशीले पदार्थ के साथ साथ ऐसे ऐसे पकड़े गए, ये सारी चीज़ें जो मेरे खिलाफ फैल रही हैं, जितने भी आरोप मेरे ऊपर लगे हैं भाई सारे बेबुनियाद हैं, सारे फेक हैं, एक परसेंट भी इनमें सच्चाई नहीं है। मैं पूरा सहयोग करने के लिए तैयार हूँ यूपी पुलिस के साथ और मैं रिक्वेस्ट करूँगा यूपी पुलिस को, पूरे प्रशासन को, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी को कि मेरी एक परसेंट भी, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट भी अगर इस चीज़ में इन्वॉल्वमेंट मिल जाती है, मैं सारी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। और मीडिया से रिक्वेस्ट है, कृपा करके जब तक आपके पास ठोस सबूत ना हो जाए Elvish Yadav अरेस्टेड जो सारी चीज़ें आप लिख रहे हो, प्लीज़ मेरा नाम ख़राब ना करें। और ये जितने भी इल्ज़ाम लगे इनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक सौ मील तक मेरा कोई लेना देना नहीं। अगर ये प्रूव होते हैं तो मैं उसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ।
बिग बॉस का वानर, I mean winner, बंदर फूल Elvish Yadav नहीं कहूँगा क्योंकि यादव बहुत रिस्पेक्टेड शब्द है मेरे लिए। एल्विश लोगों को विष पिलाते हुए पाया गया। सांप, आस्तीन का सांप निकला ये। बताइए, एल्विश को जो नौजवानों को बरगलाता है, समाज का करता है बिग लॉस, उसे विनर बनाता है ये टीवी का प्रोग्राम, सड़ा हुआ प्रोग्राम बिग बॉस, है ना? शर्म आनी चाहिए। मतलब जो दुनिया की नज़र में अपराधी है वो आपकी यादी में है, हाँ? जो क्रिमिनल है वो आपका फाइनल है। हम्म? कितनी शर्म की बात है। मतलब नाम में विष है, इसका मतलब एलविश कलंकार लोग हैं ये लोग।
यही वजह है कि अच्छे और सच्चे कलाकार बेचारे सोशल मीडिया पे व्यूज़ नहीं पा पाते और ये उल्टी सीधी हरकत करके नंगा नाच के या उल्टा सीधा काम करके व्यूज़ भी पा लेते हैं और इनके व्यूज़ को देख के टेलीविज़न वाले बड़े खुश होते हैं। अरे इतने लोग इनको चाह रहे हैं। अरे भाई, असामाजिक तत्व है ये। They are as good as आतंकवादी। जो समझ में नहीं आता वो समाज में नहीं आता। मिल गया ना जहर पिलाते हुए या आस्तीन का सांप, इसको आपने विनर बनाया था। कमाल है यार, है ना। ऊपर से एक नंगी औरत उर्फी जावेद, उसे भी शर्म नहीं, उसको भी पुलिस ने आकर पकड़ लिया। लेकिन मुझे लगता है कि ये भी वो चाहते हैं कि ऐसा हो उनके साथ में, ताकि पब्लिसिटी मिले, क्योंकि नंगे से तो भगवान भी डरता है, इंसान तो क्या कर लेगा। मतलब कमाल हो गया ना, कैसे कैसे लोग इस सोशल मीडिया पे स्टार बन रहे हैं और उनको बनाया जा रहा है, उनको न्यूज़ और भांड मीडिया वालों से मैं कहूँगा कि ज़रा भान रखें इस बात का कि कौन देश के लिए काम कर रहा है, कौन अच्छा काम कर रहा है, कौन स्टेज पे, कौन फिल्मों में मेहनत कर रहा है, उनको बढ़ाओ ना भाई, अपने पॉडकास्ट में उनको बुलाओ ना। लेकिन नंगी नंगी गालियाँ देने वाले, कॉमेडी के नाम पे, स्टैंड अप के नाम पे हरामीपन करने वाले लड़के और लड़कियों को तुम प्रमोट कर रहे हो। लड़के तो है ही हरामी, लड़कियां दर हरामी है। इतनी नंगी लड़कियां हैं, जिसमें से एक है ये उर्फी जावेद। मतलब नंगा घूम के तुमने खुद को वेस्ट किया है, इसलिए पुलिस ने तुमको अरेस्ट किया है। अरे उर्फी बहन कपड़े पूरे पहन, तू है कलंक उर्फी, तू नल्ली अरेस्ट हो गई तू। अरेस्ट हो गई, तेरा दिमागी इलाज होगा। और तू समाज की जो महिलाएं, जो सिंपल, जो पुलिस महिलाएं जो भी तुझे गिरफ्तार करने आई थी, उन महिलाओं का अपमान कर रही है। लड़कियां मेहनती हैं, पढ़ी लिखी है, अपनी जिम्मेदारी और जवाबदारी को समझती है, चाहे कम पढ़ी लिखी भी लड़कियां हो ताकि वो भी अपना काम करती है। पुलिस वाली लड़कियां देखो, सलाम है उन लड़कियों को। देश की राष्ट्रपति द्रौपदी है, उन्होंने अपनी जीवन को किस तरह से जिया है, तब जाके आज उच्च मुकाम पर पहुंचे। देश के सबसे बड़े उच्च मुकाम पर आज एक महिला है। और ये उर्फी और वो एलविश विश कहीं का। भैया ऐसे लोगों को प्रमोट करना छोड़िए, नहीं तो देश और समाज तबाह हो जाएगा। और ओटीटी जो जिन लोगों को शर्म आनी चाहिए, अपना काम बनता बाहर में जाए जनता, नंगे लोगों को गाली गलौज देने वाले, आलतू फालतू लोगों को, कीड़े मकोड़ों को जो तुम प्रमोट करते हो, इनमें से किसी की औकात नहीं कि एक टैलेंटेड आदमी के सामने खड़े भी हो जाए। लेकिन तुम्हारी बेशर्म की वजह से, तुम्हारे भांडगिरी की वजह से आज इन लोगों को टेलीविज़न भी मिलता है और उन टेलीविज़न वालों को भी श्राप लगेगा, जल के राख हो जाएगा उनका वो चैनल बंद हो जाएगा।
और इन लोगों को जहाँ पुलिस का मैं सही सलाम करता हूँ, लव you sir, पुलिस वालों को सलाम करता हूँ कि इनको पकड़ पकड़ के ना, इनको पहले तो उल्टा पकड़ के मारो इन लोगों को, जो जो गालियाँ देता है समाज में, नंगापन करता है, चाहे लड़का हो या लड़की, बहुत मारो इन लोगों को, बहुत मारो, इनकी हड्डी तो सूझ जानी चाहिए। बहुत बददुआ है मेरे को इन दोनों दोनों के लिए, और इनका कभी कुछ नहीं होगा। समाज का जो बुरा करता है वो देशद्रोही होता है, और मेरी नज़र में इनको देशद्रोह के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करना चाहिए। जय हिंद।